हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन के storage से बहुत ज़्यादा परेशान हो बार बार आपके फ़ोन का storage full हो जाता है तो आप सिर्फ तीन ट्रिक आपको अपने मोबाइल के अंदर यूज़ करना है। तीन ट्रिक में दोस्तों आपके मोबाइल का पूरा storage खाली हो जाएगा और दोबारा कभी फुल होने का नाम नहीं लेगा, बिना कुछ delete किए हुए। अगर आप ये तीन ट्रिक अपने मोबाइल के अंदर यूज़ करते हो तो। और तीसरा ट्रिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। कोई भी ट्रिक अगर आप मिस कर दोगे तो आपके Phone का storage कभी भी खाली नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस अब मैं आपको तीनों ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं। तो सबसे पहला ट्रिक, आपके अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर राइट साइड में अपने प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है।
तो प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाएगा माई ऐप एंड गेम्स। तो आपको माई ऐप एंड गेम पे क्लिक कर देना है। तो माई ऐप एंड गेम पे क्लिक करने के बाद।
आपको यहाँ पे ऊपर में ही मैनेज वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने वो वो सभी ऐप आ जाएंगे जो आपके मोबाइल में अभी इंस्टॉल है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको ऊपर में ही एक ऑप्शन दिख जाएगा इंस्टॉलेड, तो आपको यहाँ पे इंस्टॉलेड के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इंस्टॉलेड के ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे में दो ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको नोट इंस्टॉलेड पे क्लिक कर देना है। तो नोट इंस्टॉलेड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो सभी ऐप आ जाएंगे जिसे आप इंस्टॉल करके अनइंस्टॉल कर दिए हैं, delete कर दिए हैं, वो सब ऐप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको ये सभी ऐप को यहाँ से delete कर देना है, क्योंकि ये सभी ऐप अभी भी आपके फ़ोन की storage ले रहा है। तो आपके ये सभी ऐप को यहाँ से delete कर देना है। तो delete करने के लिए ये सभी ऐप को एक एक करके सिलेक्ट कर लेना है। है मैं यहाँ पे अभी कुछ ही ऐप्स को सिलेक्ट कर रहा हूँ, आप सभी ऐप्स को सिलेक्ट कर लेना। तो सिलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर में राइट साइड में कट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने रिमूव का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप रिमूव के ऊपर क्लिक कर देना। तो रिमूव पे क्लिक करने के बाद वो सब ऐप डिलीट हो जाएंगे यहाँ से। अब दूसरा ट्रिक बताने वाला हूँ, ये ट्रिक बहुत काम का है। ये ट्रिक से आपके फ़ोन की बहुत storage खाली हो जाएगा। तो अब क्या करना है, आपके मोबाइल में अपने जितना भी ऐप को डाउनलोड किए हैं वो सभी ऐप जब डाउनलोड करते हैं तब कुछ ही एमबी का रहता है, पचास साठ या सौ एमबी का। पर जैसे जैसे आप इसे यूज़ करोगे इसका साइज कई गुना ज़्यादा बढ़ते रहता है।
एक ऐप एक जीबी का पाँच सौ एम बी का हो जाता है। इससे हमारे फ़ोन की storage बहुत जल्दी फुल हो जाता है। तो इसे रोकने के लिए आपको क्या करना है, आप यहाँ पे एक ऐप के ऊपर दो तीन सेकेंड के लिए प्रेस करके रखना है। फिर आपके सामने कुछ ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको ऐप इन्फो के ऊपर क्लिक कर देना है। ऐप इन्फो पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, ये इंस्टाग्राम जो पचास साठ एम बी का रहता है वो मेरे मोबाइल में एक जी बी से ज़्यादा हो गया है। तो अब आपको यहाँ क्या करना है, आपको सबसे नीचे में एक ऑप्शन दिख जाएगा क्लियर डाटा, तो आपको क्लियर डाटा पे क्लिक कर देना है। तो क्लियर डाटा पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आ जाएंगे, तो आपको क्लियर कैश पे क्लिक कर देना है। क्लियर कैश पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक कर देना है। तो ऐसा आपको सिर्फ एक ऐप में नहीं करना है, अपने मोबाइल में जितना भी ऐप इंस्टॉल है वो सभी ऐप में करना है सेम। तो दूसरे ट्रिक आप समझ गए होंगे। अब आपको मैं तीसरा ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो अब क्या करना है, अब आप अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग, तो आपको एडिशनल सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। तो एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। तो नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा डेवलपर ऑप्शन। अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आपको ये ऑप्शन को अपने मोबाइल में ऑन करना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में ही एक ऑप्शन दिख जाएगा अबाउट फ़ोन, तो आपको अबाउट फ़ोन पे क्लिक कर देना है। तो अबाउट फ़ोन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा M I U I version, तो आपको इस पर सात बार क्लिक करना है। तो सात बार क्लिक करने के बाद डेवलपर ऑप्शन आपके मोबाइल में ऑन हो जाएगा। तो अब यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर से एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा force allow apps to write on external storage, तो आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद क्या होगा, आप जो ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे वो ऐप आपके फ़ोन की storage की जगह मेमोरी कार्ड में डाउनलोड होगा। इससे आपके फ़ोन की storage खाली रहेगा। तो गाइस आप ये तीन ट्रिक को यूज़ करके अपने फ़ोन की storage को खाली कर सकते हो। तो अब आप तीनों ट्रिक समझ ही गए होंगे। तो गाइस वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।